हेलो एवरीवन, तो आज के इस वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे the harp of India by Henry Derozio. इससे पहले मैंने Henry Derozio का एक पोएम पढ़ाया आपको जिसका नाम था to India my native land, और उस वीडियो में मैंने आपको Henry Derozio का इंट्रोडक्शन भी पढ़ाया था। मैं शॉर्ट में आपको बता देता हूँ Henry Derozio कौन था। तो Henry Derozio, उसका पूरा नाम था हेनरी लुइस विवान Derozio, और उनका जन्म कोलकाता में हुआ था 1809 में। 1831 में मर जाता है, सिर्फ 22 साल वो जी पाता है। उनके जो फादर है वो इंडो पोर्चुगीज है, यानी पुर्तगाल से आया हुआ इंडियन है, और उनकी मदर एंग्लो इंडियन है, यानी इंग्लैंड से आई हुई इंडियन है। और दोनों का शादी होता है, उनसे Henry Derozio का जन्म होता है। Henry Derozio का जन्म इंडिया में ही कोलकाता में हुआ, और ये एक क्रिश्चियन फैमिली से थे। और Henry Derozio बहुत ही ज़्यादा पेट्रियोटिक थे, बहुत ही ज़्यादा देशभक्त थे, और उनका आप जो भी पोएम पढ़ेंगे उसमें आपको कहीं ना कहीं देशभक्ति देखने को मिलेगा। जैसे कि आज हम लोग जो पढ़ेंगे The Harp Of India, ये भी एक पेट्रियोटिक पोएम है। Derozio 14 साल की उम्र में स्कूल को छोड़ देते हैं, और उस टाइम पे जो रोमांटिक पोएट्स थे जैसे जॉन कीट्स, पीबी शैले और लॉर्ड बायरन, उनसे वो बहुत ज़्यादा इन्फ्लुएंस होते हैं। और Derozio जो है 1827 में वो अपना एक न्यूज़पेपर भी निकालता है जिसका नाम है कैलकाटा गैजेट। और 1826 में Derozio को हिंदू कॉलेज में as a instructor, as a teacher appoint किया जाता है पढ़ाने के लिए, और वहाँ पे वो पढ़ाते हैं। और उनका जो स्टूडेंट है आगे चल के यंग बंगाल मूवमेंट और बंगाल रेनेसा में बहुत ही ज़्यादा अहम भूमिका निभाता है। 1831 ईस्वी में 22 साल की उम्र में Henry Derozio कोलेरा नाम के डिजीज से मर जाता है। Henry Derozio को लोग first national poet of modern India के नाम से जानता है। Henry Derozio का बहुत सारा पोएम बहुत ज़्यादा फेमस है, बट उसमें से दो हम लोग को पढ़ना है, to India my native land और the harp of India. To India my native land हम लोग पढ़ चुके हैं। आज के इस वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे The Harp Of India, और ये एक पैट्रियोटिक पोएम है, देशभक्ति भरा कविता है। सबसे पहले हम लोग देखेंगे ये जो हेडिंग है the harp of India by Henry Derozio, इसका क्या मतलब है। देखिए, हार्प एक म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट है जिसे वीणा भी कहते हैं। सवाल है कि हार्प ही क्यों, दूसरा म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट क्यों नहीं? देखिए, दूसरा भी म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट होता है, जैसे पियानो हो गया, बेंजो हो गया, बहुत सारे म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट है, बट वो सभी विदेशी है। हार्प जो है वीणा, ये भारत का इंस्ट्रूमेंट है। और यहाँ पे आप देखोगे पोएट ने सिर्फ हार्प नहीं लिखा, Harp Of India लिखा, वो वीणा जो भारत का है, भारत का वीणा। आमतौर पे ऐसा कहा जाता है, जैसे कोई, कोई व्यक्ति है, कोई ग्रेट पर्सनैलिटी है, और वो मान लीजिए कि ओलंपिक में गया, वहाँ पे गोल्ड जीतता है, तो हम लोग कहते हैं ये जो बेटा है या बेटी है, ये भारत का बेटा, ये भारत की बेटी है। क्यों? क्योंकि वो एक महान काम को कर रहा है जिससे देश को बहुत ही ज़्यादा नाम मिलता है, और हम लोग काफ़ी गर्व से कहते हैं कि ये भारत का बेटा है या बेटी है। उसी तरह से यहाँ पे जो कवि है ये काफ़ी गर्व से कहता है The Harp Of India कि कोई भी वीणा नहीं, वो वीणा जो कि भारत का है। तो इस पोएम को हम लोग पहले लाइन बाय लाइन समझेंगे, उसके बाद इसमें जो भी पोएटिक डिवाइस दिया गया है उन सभी पोएटिक डिवाइस को भी डिटेल में देखेंगे।
वाई हैंगेस्ट दाऊ, वाई यानी क्यों, हैंगेस्ट, हैंगेस्ट ये आर्केक वर्ड है, ओल्ड फॉर्म है हैंग का। उसी तरह दाऊ भी ओल्ड फॉर्म है यू का। हैंगेस्ट यानी हैंग, दाऊ यानी you. Why hangest thou means तुम क्यों लटक रहे हो, आखिर तुम इस तरह से क्यों लटक रहे हो, कैसा लटक रहे हो, लोनली यानी अकेला, वीरान क्यों लटक रहे हो, और कहाँ, ऑन योन, योन यानी वहां पर, वहां पे तुम इस तरह से अकेला वीरान क्यों लटक रहे हो, कहां पे लटक रहे हो, विथर्ड बाउ, विथर्ड कहते हैं सूखा हुआ, अब बाउ कहते हैं टहनी को। तो आप ऐसा समझे कि एक गाछ है जो कि पूरी तरह से सूख गया है और उनका जो टहनी है, शाखा है, वो भी पूरी तरह से सूख गया है, और गाछ के उस सूखे हुए टहनी के ऊपर एक जो वीणा है वो लटक रहा है, और ये जो वीणा है वो एकदम वीरान लटका हुआ है, वहां पे उसके आसपास कोई भी नहीं है, सब कुछ मुरझाया हुआ है। उसके अगल बगल कोई दूसरा म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट भी रहता तो समझ में आता, लेकिन वहां पे सिर्फ अकेला वीणा लटका हुआ है। सवाल है ये वहां पे क्यों लटका हुआ है और इस तरह से अकेला सुनसान क्यों लटका हुआ, और ये कैसा है, unstrung forever. Unstrung means इसका जो स्ट्रिंग है, देखिए एक वीणा जो होता है उसके अंदर बहुत सारे पतले पतले धागा होता है, और आप जब इन पतले पतले धागों पे, इन स्ट्रिंग पे अपने उंगलियों को फेरते हैं तो वहां से कुछ संगीत निकलता है, कुछ आवाज निकलता है। तो एक वीणा के अंदर वो पतले पतले स्ट्रिंग ही होता है, धागा ही होता है, जिसपे उंगलियां फेरने से संगीत निकलता है। बट यहाँ पे जो वीणा लटका हुआ है वो कैसा है, अनस्ट्रंग, यानी उसके जितने भी स्ट्रिंग है वो सभी निकाल लिए गए हैं, उनके अंदर जो भी धागा है वो निकाल लिया गया है, और बिना धागा का एक जो म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट है जिसको हार्प कह रहे हैं, जिसे वीणा कहते हैं, वो एक वीरान जगह पे एक सूखे हुए टहनी के ऊपर इस तरह से लटका हुआ है। और अगर किसी म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट का अगर आप धागा निकाल लेते हो, उसका सभी स्ट्रिंग को निकाल लेते हो, तो वो वीणा किसी काम का रहता नहीं है, उससे आप संगीत नहीं बजा सकते हो, तो आखिर किस काम का। वही पोएट कहता मस्ट दाऊ there remain, तो तुम अवश्य वहीं पड़ा रहो, तुम वहीं रहो, तुम वहीं अच्छे हो। क्यों? क्योंकि अब तुम किसी लायक नहीं बचे हो, अब तुम्हारे अंदर से वो जो सं-, मधुर संगीत निकलता था कभी, वो नहीं निकलेगा, क्योंकि तुम्हें वीरान कर दिया गया है। आप कुछ इस तरह से समझे कि ये एक सिंबॉलिक पोएम है। यहाँ जो हार्प है वो सिंबल है इंडिया के कल्चर का, भारत के संस्कृति का। ठीक उसी तरह से जब अंग्रेज यहाँ पे आया था तो अंग्रेजों ने भारत को इस कदर खोखला कर दिया था कि भारत में कुछ बचा ही नहीं था। जिस तरह से उस वीणा को जो धागा निकाल दिया जाता है तो वीणा में कुछ भी नहीं बच जाता, वो बिना धागा का वीणा क्या ही है, कुछ भी नहीं है। Thy music once was sweet, thy यानी तेरे, म्यूजिक संगीत, वंस कभी, वाज स्वीट यानी मधुर थे। कभी जो तुम्हारा संगीत हुआ करता था वो बहुत ही मधुर संगीत हुआ करता था। ये जो वीणा है इससे बहुत मधुर संगीत कभी निकला करता था। Who hears it now, लेकिन अब ये संगीत कौन सुनता है, कहाँ है अब वो तुम्हारा संगीत, कहाँ है तुम्हारे सुनने वाले, जो लोग तुम्हारा संगीत कभी सुना करता था अब वो क्यों नहीं सुनता तुम्हारा संगीत, क्योंकि संगीत रहेगा तब ना सुनेगा, तुम्हारा संगीत तो बचा नहीं है, तुम्हें इस कदर खोखला कर दिया गया है कि तुम्हारे अंदर कुछ बचा ही नहीं है। वाई डॉथ, देखिए डॉथ जो है ये आर्किक वर्ड है, आज के सेंस में इसे कहेंगे does. Why does the breeze sigh, sigh यानी आह भरना, विलाप करना, रोना।
Why does the sighs breeze over thee, ये जो हवा है ये तुम पे क्यों चलता है, इन वेन यानी बेकार में। इसका दो अर्थ निकाला जा सकता है। एक तो ये है कि हवा जो है ये बेकार में तुम पे विलाप क्यों करता है, ये हवा जो है वो रोता है, ये तुम पे क्यों रोकता है, क्योंकि ये बेकार है। दूसरा ये सेंस है कि जैसे हवा चलता है, हवा चलने से क्या होता है, ये वीणा से जाके टकराता है। अब अगर उस वीणा के अंदर स्ट्रिंग होता, धागा होता, तो हवा जब उससे टकराता तो स्ट्रिंग से टकराने से उससे एक संगीत निकलता, मधुर संगीत निकलता। लेकिन अब जब हवा टकरा रहा है, उसमें जब धागा है ही नहीं, तो ये धागा ऐसा लग रहा है इन वेन यानी बेकार में टकरा रहा है, इसका कोई फायदा नहीं है, बेकार में ये हवा तुमसे क्यों टकरा रहा। आगे कहता है साइलेंस हैथ, हैथ यानी has, silence has bound thee, कि चुप्पी ने, खामोशी ने तुम्हें बांध दिया है। किससे बांध दिया है? विद हर फैटल चेन, अपने घातक जंजीर से। कि खामोशी ने तुम्हें अपने घातक जंजीर से इस कदर बांध दिया है कि तुम्हारे अंदर प्रयास करने के बावजूद भी तुमसे संगीत नहीं निकलता है। ठीक उसी प्रकार से हालत था इंडिया का अंग्रेजों के समय में कि यहाँ पे छोटे मोटे आंदोलन होते थे, कुछ लोग जो है वो आवाज़ उठाते भी थे, लेकिन उसकी आवाज़ को इस तरह से दबा दिया जाता था कि पता ही नहीं चलता था कि अंग्रेजों के खिलाफ भी जो है वो लोग प्रोटेस्ट कर रहे हैं। ठीक उसी तरह से जैसे कि अभी तुम्हारे अंदर से आवाज़ निकालने का कोशिश भी किया जाता है तो ऐसा लगता है कि, कि किसी खामोशी ने, किसी चुप्पी ने बहुत ही घातक जंजीर से तुम्हें बांध दिया है। अगर आप इसे सिंबॉलिकली ले तो ऐसा समझे कि उस टाइम पे बहुत से पोएट्स रहे होंगे या ऑथर्स रहे होंगे जो कि खामोश हो गए होंगे पूरी तरह से, वो भी भारत के पक्ष को जो है वो रखने से हिचकिचा रहे होंगे। और ऐसा ऑब्वियस सी बात है कि जो भी अंग्रेज के खिलाफ बोलते होंगे उन्हें दबा दिया जाता होगा, बहुत तरह से उन्हें परेशान किया जाता होगा। तो उस टाइम पे जो पोएट्स हैं वो भी चुप हो गया होगा। यही आप कह सकते हैं कि यहाँ पे सिंबॉलिकली कहा जा रहा है कि खामोशी ने तुम्हें एक घातक चेन से बांध दिया है कि कोई प्रयास भी कर ले तो तुमसे आवाज नहीं निकाला जा सकता है। और तुम कैसा बन गए हो, नेग्लेक्टेड, नेग्लेक्टेड यानी जिसे नजरअंदाज कर दिया गया है, बुरी तरह से इग्नोर कर दिया गया है, म्यूट जिसे खामोश कर दिया गया है, जिनके बातों को चुप करा दिया गया है, एंड डेजोलेट और जिसे सुनसान कर दिया गया है, जिसे वीरान कर दिया गया है। तो आर्ट दाऊ, आर्ट जो है वो आर को कहते हैं ए आर ई आर, दाऊ यानी you, art thou means you are, you are neglected, mute and desolate, कि तुम जो है नजरअंदाज किए गए हो, तुम्हें चुप करा दिया गया है और तुम्हें वीरान कर दिया गया है। कैसा? लाइक रुइंड मॉन्यूमेंट, लाइक यानी के जैसा, रुइंड यानी बर्बाद किया हुआ और मॉन्यूमेंट यानी स्मारक। जैसे कोई स्मारक है, जैसे कोई बिल्डिंग है, जैसे कोई महल है, उसे रुइंड कर दिया गया, खंडर बना दिया गया, जो भी महल था या कोई घर था उसे खंडर कर दिया गया है, बर्बाद कर दिया गया है, उस खंडर महल के जैसा, उस खंडर स्मारक के जैसा। और वो भी स्मारक कहाँ पे है? ऑन डेजर्ट प्लेन, जो कि किसी रेगिस्तान में है। आमतौर पे जो महल होता है उन्हें देखने लोग जाता है, लेकिन जब वो खंडर हो जाता है तो उन्हें कौन ही देखने जाएगा। और वैसे भी अगर ये खंडर रेगिस्तान में हो फिर तो क्यों ही कोई उसे देखने जाएगा, क्यों किसी को उस खंडर का परवाह रहेगा। तो जिस प्रकार से यहाँ पे वीणा को नेग्लेक्ट कर दिया गया है, इसे चुप करा दिया गया है, इसे वीरान कर दिया गया है, ठीक उसी प्रकार से भारत को भी एक टाइम पे नज़रअंदाज कर दिया गया था, इसे चुप करा दिया गया था। और जैसे एक रेगिस्तान में कोई खंडर होता है, उसे देखने वाला कोई नहीं होता है, उसका प्रवाह करने वाला कोई नहीं होता है, उसी तरह से भारत का हाल अंग्रेजों के टाइम पे कर दिया गया था। O many a hand more worthy far than mine, कि बहुत से हाथों ने, मेनी अ हैंड, बहुत से हाथों ने, और यहाँ पे जो हाथ है वो सिंबल है पोएट्स का, कि बहुत से ऐसे कवि रहे हैं, बहुत से ऐसे लोग रहे हैं जो कि बहुत ज्यादा वर्दी थे, मोर वर्दी, बहुत ज्यादा लायक थे, किससे, फार देन माइन, मुझसे तो बहुत ज्यादा लायक थे, बहुत ज्यादा महान थे। उन सभी लोगों ने प्रयास किया, ऐसा बात नहीं कि प्रयास नहीं किया है, बहुत सारे कवियों ने लिखा है, बहुत सारे जो आ, संगीतकार हैं, बहुत सारे जो पेंटर्स हैं, उन लोगों ने अपने अपने तरह से कोशिश किया है। वंस दाई हारमोनियस कोर्स, जो कि कभी क्या किया था, तुम्हारे जो हारमोनियस शांतिदायक कोर यानी संगीत है, टू गिव स्वीटनेस, जिनसे उन्होंने मधुरता के राग निकाला था, संगीत निकाला था। बहुत से ऐसे लोग रहे हैं, कवि रहे हैं, जिन्होंने तुम्हारे बारे में गाया था और तुम्हारे भलाई के लिए उन, उन लोगों ने गाया था। और जब तुम्हारे भलाई के लिए तुम्हारे अंदर से उन्होंने ये जो संगीत निकाला था, मधुर संगीत, तो ऐसा नहीं कि उस, इसके बदले उसको कुछ नहीं मिला, हाँ उन्हें भी बहुत कुछ मिला। एंड मेनी अ रीथ, और बहुत से उन्हें माला मिला। For them did fame entwine, उसके साथ उन्हें बहुत सारा नाम भी मिला। देखिए, जो कवि होता था या कोई म्यूजिशियन होता था, जब वो संगीत को गाता है और संगीत को गाने के बाद लोग जब उसे पसंद करते हैं तो उन्हें फेम भी मिलता है, लोग उसे माला पहनाते हैं। तो ऐसी बात नहीं है कि तुम्हारे लिए बोलने वाले लोग नहीं थे, तुम्हारे लिए बोलने वाले लोग बहुत थे, हमसे ज़्यादा काबिल लोग थे। और जब उन लोगों ने तुम्हारे लिए बोला तो उन्हें नेम भी मिला, फेम भी मिला और उन्हें माला भी दिया जाता है। और इवन आज भी देख लो कि जैसे मान लीजिए कि बहुत से लोग, जैसे सरदार भगत सिंह, सुभाष चंद्र बोस, महात्मा गांधी, ये सब बाद में आए थे और ये लोग भी देश के आज़ादी के लिए बहुत सारा योगदान दिए हैं। तो ऐसा नहीं कि इन लोगों को भुला दिया गया है, इन लोगों को नाम नहीं मिला है। आज भी जब गांधी जी जो है उन्हें हम लोग हर साल 2 अक्टूबर को याद करते हैं, गांधी जयंती के तौर पे उन्हें याद किया जाता है। क्यों? क्योंकि जो भी उन्होंने देश के लिए किया था उसके लिए उन्हें सम्मान दिया जाता है, फेम दिया जाता है। और flowers still blooming on the minstrel grave, और ऐसे जो लोग थे जिन्हें जिन्होंने तुम्हारे ऊपर लिखा है, तुम्हारे अंदर से संगीत निकाला है, इन लोगों को जो नाम दिया गया था वो नाम आज भी उनका है। और flower still blooming on the minstrel grave, और जो भी मिस्ट्रल, मिस्ट्रल कहते हैं सिंगर को, जो भी सिंगर थे उनके कब्रों पे आज भी फूल खिलते हैं। आज भी फूल खिलते हैं से दो अर्थ निकाला जा सकता है। सपोज कीजिए महात्मा गांधी है, तो महात्मा गांधी का जो स्मारक है वो राजघाट में दिल्ली में बनाया गया। अब हर साल राजघाट पे जाके 2 अक्टूबर को वहां पे जो है लोग फूल चढ़ाते हैं, या फिर वहां पे आसपास जो भी मिट्टी है वहां से सच में फूल खिलते हैं। एक तो ये हो गया। दूसरा सेंस इसका ये है कि बहुत से लोग हैं आज जो महात्मा गांधी के विचारों को फॉलो करते हैं, उनके आदर्शों को फॉलो करते हैं, और एक बहुत बड़ा तबका आज जो है वो महात्मा गांधी के विचारधारा को आगे बढ़ाते हैं और उसे गांधीइज्म कहते हैं, गांधीवाद कहते हैं। और ये गांधीइज्म क्या है कि हिंसा नहीं करना है। तो आप कह सकते हो कि ये एक फूल ही तो है कि लोग उनके विचारधारा पे चल रहे हैं। तो दो सेंस यहाँ पे लिया जा सकता है।
Those hands are cold, आज वो जो हाथ है वो ठंडा पड़ गया, मींस दे हैव डाइड, वो लोग मर गए हैं जिन लोगों ने कभी तुम्हारे लिए आवाज उठाया था और तुम्हारे ऊपर संगीत लिखा था, तुम्हारे अंदर से संगीत निकाला था, आज वो सभी मर चुके हैं, तुम वीरान हो गए हो उनके बिना और तुम्हें नजरअंदाज कर दिया गया, चुप करा दिया गया, खामोश करा दिया गया है। But if thy notes divine, लेकिन अगर तुम्हारा जो संगीत है ये डिवाइन है, यानी इसमें अलौकिक शक्ति है, इसमें ईश्वरीय शक्ति है, मे बी बाय मोर्टल, तो हो सकता है किसी मनुष्य के द्वारा वेकेंड वंस अगेन, अगर किसी मनुष्य के द्वारा तुम्हें फिर से जगाया जा सकता है, तुम्हारे संगीत को फिर से जिंदा किया जा सकता है, तुम्हारे अंदर से फिर से संगीत निकाला जा सकता है। हार्प ऑफ माई कंट्री, मेरे देश के वीणा, let me strike the strain, let me strike तो मुझे प्रहार करने दो, मुझे बजाने दो द स्ट्रेन, उस धागा को कह रहा। तो अगर तुम्हारे अंदर से संगीत निकाला जा सकता है, किसी भी तरह से तुम्हें रिवाइव किया जा सकता है, जिंदा किया जा सकता है, तो मुझे सबसे पहला प्रहार करने दो। मींस यहाँ पे जो पोएट है ये किसी दूसरे के ऊपर नहीं छोड़ रहा कि तुम भारत को आजाद कराओ, तुम भारत को आजाद करो, नहीं, अगर तुम्हें तुम्हारे लिए कुछ भलाई किया जा सकता है तो वो पहला शख्स मैं बनूंगा जो तुम्हारे लिए कुछ बेहतर कर सकता है। अगर तुम्हारे संगीत को फिर से जिंदा किया जा सकता है तो वो पहला शख्स मैं बनना चाहता हूं जो तुम्हारे अंदर से संगीत निकालेगा। ये तो हम लोगों ने पोएम को लाइन बाय लाइन समझा। अब हम लोग इसमें यूज हुए पोएटिक डिवाइसेस को भी समझते हैं, क्योंकि एग्जाम में पोएटिक डिवाइस लिखना बहुत जरूरी है, सिर्फ स्टोरी लिखने से काम नहीं चलेगा। तो सबसे पहले अगर हम लोग हेडिंग को देखें The Harp Of India, तो यहाँ पे जो भी बात किया जा रहा है वो भारत के वीणा से बात किया जा रहा है। पोएट जो कुछ भी कह रहा है वो इंडिया के हार्प को कह रहा है, और हार्प यहाँ पे रिस्पॉन्स तो दे नहीं सकता पोएट को। मीन्स ये क्या है, एक एपोस्ट्रोफी है। एपोस्ट्रोफी मैं बता चुका हूं, जब आप किसी नॉन लिविंग थिंग को एड्रेस करते हैं और वहां से रिस्पॉन्स नहीं आता है तो इसे कहते हैं एपोस्ट्रोफी। उसके बाद आप देखोगे विथर्ड बाव, जो भी येलो कलर किया गया है वहां पे आप ध्यान दें, विथर्ड बाव का अर्थ हुआ कि यहाँ पे जो भारत है उसे डायरेक्ट कंपैरिजन किया गया है एक मुरझाए हुए टहनी से। तो आप ऐसा समझो, यहाँ जो पेड़ है जो मुरझा गया है ये भारत है जो कि बिल्कुल मुरझा गया है, और इस पेड़ पे जो वीणा लटका हुआ है वो भारतीय संस्कृति है, इंडियन कल्चर है। तो यहाँ पे भारत का जो डायरेक्ट तुलना है वो मुरझाए हुए पेड़ के टहनी से किया गया है। उसके बाद आप देखो यहाँ नीचे silence, silence hath bound thee with fatal chain, कि शांति ने, खामोशी ने, चुप्पी ने तुम्हें घातक जंजीर से जकड़ लिया। अब शांति कैसे किसी को जकड़ सकता है? मींस यहाँ पे जो शांति है वहां पे एज अ पर्सन उसे दिखाया गया है, पर्सोनिफिकेशन कर दिया गया है। ठीक, उसके नीचे आपको मिलेगा लाइक अ रुइन मॉन्यूमेंट, खंडर स्मारक के जैसा, तो लाइक का यूज कर दिया गया है, तो ये सिमली होगा। उसके नीचे मिलेगा many a hand more, M M, यहाँ मॉ मॉ साउंड रिपीट कर रहा है मेनी मोर में, तो इनिशियल साउंड अगर रिपीट करे तो इसे कहते हैं एलिट्रेशन। उसके बाद आप देखोगे हैंड, यहाँ पे हैंड्स का मतलब हाथ नहीं बल्कि पोएट्स हैं। जब किसी वर्ड का कोई स्पेशल मीनिंग निकले तब इस टाइप के लिटरेरी डिवाइस को कहते हैं सिन एकेडिकी। तो यहाँ पे सिन एकेडिकी का यूज किया गया है, हैंड का मतलब यहाँ पे पोएट है।
उसके बाद भी आपको मिल जाएगा नीचे हार्प ऑफ माई कंट्री, फिर अगेन ये एपोस्ट्रोफी है क्योंकि हार्प को एड्रेस करोगे हार्प से तो कोई रिस्पॉन्स आएगा नहीं। और उसके बाद मिलेगा स्ट्राइक स्ट्रेन, सौ सौ साउंड रिपीट कर रहा तो इनिशियल साउंड का रिपीटेशन एलिट्रेशन कहलाता है। तो ये तो हम लोगों ने देखा कि इसमें कौन कौन सा पोएटिक डिवाइस जो है वो यूज किया गया है। अब हम लोग इसके राइम स्कीम को भी समझ लेते हैं। सबसे पहले आप देखिए कि जो पहले लाइन का आखिरी वर्ड है बाउ और तीसरे लाइन का आखिरी वर्ड है नाउ, तो बाउ और नाउ सेम सेम साउंड है, तो अगर आप बाउ को ए दोगे तो नाउ को भी ए दोगे। ठीक उसी तरह से जो छठा लाइन है उसका आखिरी वर्ड है दाऊ, तो दाऊ को भी आप ए दोगे। ठीक उसी तरह से दूसरा लाइन का आखिरी वर्ड है रिमेन, तो दाऊ से नाउ से अलग है तो आप इसे बी बोलोगे। रिमेन के जैसे ही आपको चौथा लाइन मिलेगा वेन और पांचवा लाइन मिलेगा चेन, तो आप इन सबको भी क्या दोगे, बी बी दोगे। ठीक उसी तरह से जो सातवां लाइन है प्लेन, वो चेन के जैसा है तो बी दोगे। और आठवां लाइन जो है माइन, वो बिल्कुल अलग है। तो अगर आप आठ लाइन में राइम स्कीम देखें तो A B A B B A B B C, तो ये तो ऑक्टेव हो गया। लास्ट के सेक्सटेव में भी हम लोग देख लेते हैं। देखिए गैब, गैब अलग है तो आप इसे डी दोगे। एंटवाइन जो है माइन के जैसा है तो सी होगा। गैब के जैसा ही ग्रेव है तो गैब ग्रेव दोनों सेम है तो आप इसे भी डी दोगे। जो डिवाइन है वो बिल्कुल माइन के जैसा है तो आप इसे भी सी दोगे। और अगेन और स्ट्रेन ये बिल्कुल प्लेन चेन इसके जैसा है तो आप इसे भी बी दोगे। तो कुल मिला के अगर यहाँ पे राइम स्कीम देखा जाए तो A B A B B A B C D C D C B B, तो ये इसका ओवरऑल राइम स्कीम निकल के आया। अब हम लोग पोएम के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट बातों को जान लेते हैं और यहाँ से एग्जाम में क्वेश्चन आता है तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। About the poem, the harp of India by Henry Derozio is a patriotic poem. कैसा पोएम है? तो एक देशभक्ति भरा कविता है। That reflects the poet's deep love for India, जो कि पोएट का जो गहरा प्यार है भारत के प्रति उसे दिखलाता है। And his sorrow over its decline during British rule, और ब्रिटिश शासन के समय पे जो भारत का डिक्लाइन हो रहा था, पतन हो रहा था, उसके ऊपर सोरो यानी दुख को भी दिखलाता है। The poem is a sonnet. Poem क्या है? सोनेट है, which means it is written in 14 lines, जिसका मतलब है ये 14 पंक्ति में लिखा गया है। It follows a rhyme scheme of A B A B B A B C D C D C B B. तो इसका जो राइम स्कीम है वो ये है। Literary devices like apostrophe, simile, metaphor, personification, synecdoche, alliteration and imagery, ये सभी यूज किया गया है। इमेजरी का मतलब ये हुआ कि जब आप इस पोएम को पढ़ोगे तो कहीं ना कहीं आपको वो पोएम में इमेज दिखेगा। जैसे हार्प जो है वो टंगा हुआ है, एक सूखे गाछ के टहनी के ऊपर टंगा हुआ है, तो ये इमेज दिखेगा, ये यहाँ पे इमेजरी हो गया। तो ये सभी यूज किया गया है। अगर आप एग्जाम्पल देना चाहो तो बहुत ही अच्छा होगा अगर आप एग्जाम्पल दे पाओ। जैसे एपोस्ट्रोफी कहाँ यूज किया गया है, the speaker addresses the harp. अब यहाँ पे स्पीकर अगर हार्प को एड्रेस कर रहा है जो कि एक इनएनिमेट ऑब्जेक्ट है, निर्जीव वस्तु है, as if it were कैपेबल ऑफ रिस्पॉन्डिंग, वो ऐसे दिखला रहा है जैसे कि ये रिस्पॉन्ड कर सकता है, बट ये रिस्पॉन्ड नहीं कर सकता है। तो अगर ये रिस्पॉन्स करने में कैपेबल नहीं है तो ये एपोस्ट्रोफी कहलाएगा। मेटाफर का यूज कहाँ गया है? विथर्ड बाउ, डायरेक्ट कंपैरिजन है, विथर्ड बाउ मुरझाया हुआ पेड़ का टहनी, represents the deteriorated state of cultural heritage in India, कि भारत में कैसे जो यहाँ का संस्कृति है वो डिटेरियोरेट हो रहा है, यानी कम होते जा रहा, गिरते जा रहा। पर्सोनिफिकेशन कहाँ मिलेगा? The breeze sighing over thee in vain, यहाँ पे कह रहा है कि जो हवा है वो बेकार में ही तुम पे विलाप कर रहा है। तो हवा विलाप कैसे कर सकता है, हवा रो कैसे सकता है? हवा जो है वो बेकार में प्रयास कर रहा है तुमसे संगीत निकालने का, वो प्रयास कैसे कर सकता है? मीन्स यहाँ पे पर्सोनिफिकेशन का यूज किया गया है। उसके अलावा मिलेगा आपको silence has bound thee with the fatal chain, यहाँ पे भी जो खामोशी है, जो चुप्पी है, यहाँ बताया जा रहा है कि तुम्हें एक जंजीर, घातक जंजीर से जकड़ लिया है, तो ये भी पर्सोनिफिकेशन है, जो कि क्या कर रहा है, give human characteristics to a non human entity, कि जो ह्यूमन नहीं है, नॉन ह्यूमन है, उन्हें भी ह्यूमन कैरेक्टरिस्टिक्स दिया जा रहा है, जो इंसानों वाला गुण है वो दिया जा रहा है, इसलिए इसे आप पर्सोनिफिकेशन कहोगे। उसी तरह से आपको सिमली कहाँ देखने को मिलेगा? The harp is compare to a ruin monument, एक जो उजला हुआ, एक जो खंडर मोन्यूमेंट है, स्मारक है, उससे हार्प का तुलना किया जा रहा है ऑन द डेजर्ट प्लेन, कहाँ पे है? तो रेगिस्तान में। Emphasising the loss of cultural heritage, जो दिखला रहा है कि कैसे भारत का जो संस्कृति है वो खत्म होते जा रहा है। आपको सिन एकेडमी कहाँ मिलेगा? In the line how many a hand more worthy far than mine, तो यहाँ पे जो हैंड है वो हैंड नहीं है, बल्कि वैसे पोएट जो कि मुझसे ज़्यादा वर्दी है उन्हें दिखाने का यहाँ पे कोशिश किया गया है। ठीक उसी तरह से आपको एलिट्रेशन कहाँ देखने को मिलेगा? साइलेंट स्ट्रिंग, यहाँ पे सौ सौ साउंड जो है वो रिपीट कर रहा है, तो यहाँ पे आपको एलिट्रेशन देखने को मिलेगा। और पोएम में कुछ और भी कैरेक्टरिस्टिक्स दिखता है, जैसे लेमेंटेशन ऑफ द पास्ट, कि पास्ट के बारे में लेमेंट किया जा रहा, शोक प्रकट किया जा रहा, रोया जा रहा है। कैसे? The poem begins with the poet questioning why the harp, once a symbol of beauty and harmony, now hangs lonely and unstrung on a withered bough, कि ये जो कविता का शुरुआत होता है वहां पे पोएट सवाल करता है कि वाई द हार्प, क्यों ये जो हार्प है जो कि कभी ब्यूटी और हार्मनी का सिंबल हुआ करता था, now hangs lonely and unstrung on a withered bough, वो क्यों एक मुरझाए हुए पेड़ के टहनी पर अनस्ट्रंग लटका हुआ है, मतलब उनके सारे स्ट्रिंग निकाल दिया गया है, लोनली यानी अकेला वो लटका हुआ है। The imagery represents India's glorious past and its current desolation under colonial rule. ये जो इमेजरी दिख रहा है आपको कि एक जो पेड़ है सूखा हुआ है, उसके टहनी पे एक हार्प लटका हुआ है, ये दिखला रहा कि भारत पहले कितना ज़्यादा गौरवशाली था, उसका जो इतिहास है कितना ज़्यादा गौरवशाली था, और जो ब्रिटिश कॉलोनियल रूल था उसके अंडर भारत कितना डेजोलेट हो गया था, कितना ज़्यादा वीरान हो गया था।
आगे आपको मिलेगा symbolism of the harp. Harp को एज अ सिंबल दिखाया गया। किसका सिंबल दिखाया? The harp symbolises the Indian poet. यहाँ पे जो हार्प है वो भारतीय कवियों का सिंबल है, प्रतीक है। एंड their lost glory, और उनकी जो गौरव है जो कि खो गया है उनका प्रतीक है। The poet mourns that the harp which once produce sweet melodies, कभी यहाँ पे मौन करते हैं, विलाप करते हैं, रोते हैं कि जो हार्प है जो कि कभी मधुर संगीत निकाला करता था, is now silent and neglected, अब वो खामोश हो गया है, उसे नज़रअंदाज कर दिया गया है। Much like the cultural and artistic achievement of India, ठीक उसी प्रकार से जैसे कि भारत के जो सांस्कृतिक और फिर जो कलात्मक अचीवमेंट था, that have been overshadowed by the British dominance, जो कि ब्रिटिश प्रभाव के कारण ओवरशैडो हो गया, यानी उसका प्रभाव जो है कहीं दब गया, खत्म हो गया। फिर आपको इसमें मिलेगा होप फॉर रिवाइवल, यहाँ पे एक उम्मीद भी दिखता है कि इस चीज को वापस से रिवाइव किया जा सकता है, फिर से लौटाया जा सकता है। Despite of the melancholy tone, melancholy मतलब निराशावादी, यानी आपको इसको पढ़ने के बाद निराशा ही होता है। इस मेलंकली टोन के बावजूद, इस निराशा भरे टोन के बावजूद, the poem ends on a hopeful note. Poem जो है एक आशा के साथ समाप्त होता है। The poet expresses a desire to revive the lost glory of India. यहाँ पे कवि ने एक इच्छा को प्रकट किया है, और क्या इच्छा है? वो इच्छा ये है कि भारत का जो लोस्ट ग्लोरी है, जो महिमा इसका, जो इनका गौरव था जो खो गया है, उसे एंड इट्स कल्चरल हेरिटेज, और इनके जो सांस्कृतिक गुण हैं, इन सबको फिर से रिवाइव किया जाए, फिर से दोबारा से जिंदा किया जाए, लौटाया जाए। He believes that the spirit of India will rise again. उनका विश्वास है कि ये जो भारत की आत्मा है ये एक दिन फिर से जाग जाएगा। Much like the harp will one day produce musical once more, और ठीक उसी तरह से जिस तरह से ये जो हार्प है एक दिन मधुर संगीत निकालेगा, मधुर संगीत इससे निकाला जा सकता है, ठीक उसी तरह से भारत भी एक दिन जो है उनकी आत्मा जाग जाएगी। ओवरऑल अगर कहा जाए, Derozio's poem is a call to remember. Derozio का पोएम एक कॉल है, एक अपील है हमारे लिए। वो अपील क्या है? To remember and revive India's rich cultural past, कि हम लोग याद करें उन सभी चीज़ों को और रिवाइव करें, पुनः लौटाएं क्या इंडियाज रिच कल्चरल पास्ट, भारत की जो समृद्धि है, जो भारत की संस्कृति है, उन्हें वापस से लौटाया जाए। And to hope for future, और भविष्य की भी आशा किया जाए। Where it regains its former glory, जहां पे ये अपने प्राचीन गौरव को प्राप्त कर लेता है और अपने प्राचीन गौरव में ये बना रहता है। अब इस पोएम में कुछ नोट्स एंड ग्लोसरी है, कुछ वर्ड मीनिंग जो हम लोगों ने देखा, जो कि आर्केक वर्ड था, बड़ा ही अप्रचलित शब्द था, पहले के टाइम पे यूज किया जाता था, और आज के सेंस में उसका क्या अर्थ है ये हम लोग समझने का कोशिश करेंगे। जैसे हैंगेस्ट, तो यहाँ पे जो हैंगेस्ट है वो ओल्ड फॉर्म है हैंग का। हैंग मीन्स टू सस्पेंड, कोई चीज लटका हुआ है तो उसे हैंग हैंग। दाऊ जो है ये वो ओल्ड फॉर्म है यू का।
और अगर आप यू का बात करें और वो अकेला कोई हो तो उसे आप दाऊ कहते हैं। यौन का मतलब हुआ वहां पर, ओवर देयर, ये भी आर्किक वर्ड है। विथर्ड का मतलब हो गया ड्राई अप, कोई चीज सूख चुका है बिल्कुल। बाऊ कहते हैं जो मेन शाखा होता है किसी भी गाछ का, branch. Unstrung means no string, कि इसमें स्ट्रिंग है ही नहीं, विदाउट स्ट्रिंग। दाई मीन्स योर, जैसे आज के टाइम पे हम लोग जानते हैं ना, आई माई माइन मी, वैसे यू के बदले पहले होता था दाऊ दाई दाइन दी। आगे हम लोग देखेंगे डॉथ। डॉथ कहते हैं डज को। साई का मतलब होता है डीप ब्रेथ, जब आप विलाप करते हैं, लंबी सांस लेते हैं और ये सांस जो है वो चिंता में होना चाहिए या दुख में होना चाहिए। डी मीन्स यू, हैथ जो है वो हैज को कहते हैं, फैटल यानी घातक, कॉजिंग डेथ और डिजास्टर। डेजोलेट यानी वीरान, बंजर, डेजर्टेड, लोनली और सैड। रुइंड यानी डिस्ट्रॉयड, जिसे बर्बाद कर दिया गया है। मॉन्यूमेंट यानी बिल्डिंग, स्मारक कह सकते हैं। वर्दी का मतलब होता है लायक, डिजर्विंग एफर्ट, अटेंशन और रिस्पेक्ट। और हारमोनियस फॉर्मिंग अ प्लीजिंग और कंसिस्टेंट होल, ठीक है, जो शांतिदायक हो। रीथ कहते हैं माला को, arrangement of flowers leaves fashioned in a ring, एक रिंग के अंदर अगर फूलों को पत्तों को ऐसा बांध दिया जाए तो उसे माला बनता है। एंटवाइन का मतलब उससे जुड़ा हुआ है। और मिस्ट्रल एक सिंगर होता था मेडिएवल टाइम पे, आ, कोई म्यूजिशियन होता था। पहले के टाइम पे क्या होता था, राजा होता था और राजा के दरबार में बहुत सारे दरबारी कवि होते थे और वो गाते थे, उन्हें मिस्ट्रल कहा जाता है। अब हम लोग कुछ शॉर्ट क्वेश्चन आंसर देखेंगे जो एग्जाम के लिए काफी इंपॉर्टेंट है। जैसे इसमें पहला क्वेश्चन है, what is the central theme of the harp of India. ये जो पोएम है Harp Of India, इसका मुख्य थीम क्या है, आखिर किस विषय में ये पोएम जो है वो लिखा गया वो बताएं। The central theme of this poem is the lamentation over the decline of India's culture and literary heritage under the British rule. तो मुख्य थीम जो इस पोएम का वो है लेमेंटेशन यानी विलाप करना, किस पे, over the decline of India's culture, जो भारत की संस्कृति है जो डिक्लाइन कर गया है, पतन हो गया है, वो कहीं पीछे रह गया है इन लिटरेरी हेरिटेज, और जो साहित्यिक इनका जो हेरिटेज था under British rule, British rule के दौरान, उन सब पे ये एक लेमेंटेशन है यानी विलाप करता है। और साथ ही साथ coupled with the hope for its revival, साथ ही साथ ये एक आशा का उम्मीद भी जगाता है कि इन सबको वापस लौटा दिया जा सकता है। Why does Derozio use the metaphor of harp in the poem? किस कविता में जो हार्प है वो मेटाफोरिकली यूज किया गया है, Derozio ने ऐसा क्यों किया? आप अगर ऐसे देखो कि हार्प जो है इंडियन कल्चर को रिप्रेजेंट करा तो डायरेक्ट कंपैरिजन है, लाइक का यूज करते तो सिमिली होता, डायरेक्ट कंपैरिजन है तो मेटाफर है। Derozio uses the harp as metaphor for India's rich cultural and literary past. The harp, harp जो है नाउ साइलेंट एंड नेग्लेक्टेड, अब खामोश है, उसे नजरअंदाज कर दिया गया। सिंबलाइजेस जो कि सिंबल है, प्रतीक है किसका, the loss of India's glory, Bharat के खोए हुए प्रतिष्ठा का, एंड द सप्रेशन और उन सभी दबाव का, पीड़ा का, of its artistic expression under colonial rule. जब विदेशी शासन था, यहाँ पे अंग्रेजों का शासन था, तो उस टाइम पे जो भी यहाँ पे यातनाएं दिया गया उन सभी का एक तरह से सिंबल है ये हार्प। तीसरा क्वेश्चन है, how does the poet expresses his feeling about India's past and present in the poem.
कि कवि ने अपना जो फीलिंग है वो किस तरह से एक्सप्रेस किया है भारत के वर्तमान और भारत के अतीत के बारे में। The poet expresses a deep sense of sorrow and nostalgia. Nostalgia एक ऐसे दर्द को कहते हैं जो कि आपको जब याद आता है तो बहुत ही दुख होता है। कुछ ऐसे यादें होते हैं जिसे आप बाद में भी याद करके दुखी हो जाते हो। तो यहाँ पोएट एक्सप्रेस कर रहा है एक डीप सेंस ऑफ सोरो, बहुत ही ज़्यादा दुख और नोस्टाल्जिया को एक्सप्रेस कर रहा है फॉर इंडियाज ग्लोरियस पास्ट, कि भारत भी बहुत ज़्यादा समृद्ध, बहुत ज़्यादा गौरवशाली होता था, उसका इतिहास बहुत ज़्यादा गौरवशाली था। He mourns the current state of neglected and decayed. अभी जो भारत का स्थिति है वो बहुत ही ज़्यादा नेग्लेक्टेड है, डीके यानी उसे क्षतिग्रस्त किया गया है, बट ऑल्सो एक्सप्रेसेस होप, लेकिन वो एक आशा उम्मीद को भी रखता है that India will one day regain its former splendour, कि भारत का जो गौरव था एक दिन भारत उसे, भारत उसे जरूर हासिल करेगा। आगे है next question, what literary devices are use in the Harp of India. Harp of India में कौन कौन सा लिटरेरी डिवाइस यूज किया गया है? The poem employs several literary devices including, कौन कौन सा है? मेटाफर है, जैसे the harp represent India's culture heritage, direct यहाँ पे कंपैरिजन है तो मेटाफर हो गया। पर्सोनिफिकेशन क्या है? Harp is a given human qualities, यहाँ पे हार्प में हमें ह्यूमन क्वालिटीज को दे दिया है, जैसे कि बीइंग लोनली, साइलेंट, कोई चीज अकेला है, चुप है, खामोश है, ये तो किसी इंसान का गुण है ना कि वो अकेला है या खामोश है, तो ये पर्सोनिफिकेशन हो गया। इमेजरी, जब आप इस पोएम को पढ़ेंगे तो बहुत सारा ऐसा डिस्क्रिप्शन है जहां से आपको इमेज दिखे। कैसे? Vivid description of the harp and its surrounding evoke a sense of desolation and loss, कि यहाँ पे जो डिस्क्रिप्शन दिया गया हार्प का, अलग-अलग तरह से डिस्क्रिप्शन दिया गया और इनके आसपास के चीज़ों का, जैसे कि यहाँ पे जो पेड़ है वो मुरझाया हुआ है, डाली मुरझाया हुआ है, हार्प जो है उसमें स्ट्रिंग निकाला हुआ है, इन सबको जब हम लोग पढ़ते हैं तो एक सेंस जागता है कि ये बड़ा ही डेजोलेट हो गया है, मतलब वीरान है और इसका बहुत ज़्यादा क्षतिग्रस्त हो गया है, क्षति हो गया, नुकसान हो गया। एलिट्रेशन कहाँ मिलेगा? The repetition of consonant sound यहाँ पे मिलेगा as we third bow and silent string, यहाँ पे आप देखोगे साइलेंट स्ट्रिंग सौ सौ रिपीट कर रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि काफी इंपॉर्टेंट है, what is the poem's rhyme scheme. Poem में राइम स्कीम क्या है? तो पोएम एक सोनेट है, अनकन्वेंशनल सोनेट है, मतलब ना ये इटालियन सोनेट है ना ये शेक्सपियरियन सोनेट है, यानी पेट्रार्कन भी नहीं शेक्सपियरियन भी नहीं। तो इसका राइम स्कीम है A B A B B A B C D C D C B B. Next है how does Derozio convey a sense of hope in the poem. इस कविता के अंदर Derozio जो है वो एक प्रकार के आशा को भी दिखाता है, वो किस तरह से दिखाता है? Despite the melancholic tone, melancholic tone होने के बावजूद भी, निराशावादी टोन होने के बावजूद भी Derozio ends the poem on a hopeful note. Derozio ने इस कविता का जो अंत किया है वो एक आशा के साथ अंत किया है, एक उम्मीद तो जरूर जगाया है। Expressing a desire to revive India's literary and cultural heritage, जो कि क्या डिजायर है, क्या चीज को दिखला रहा है, एक्सप्रेसिंग यानी दिखलाते हुए द डिजायर, उस इच्छा को, to revive India's literary and cultural heritage, कि भारत के जो साहित्यिक और सांस्कृतिक हेरिटेज है, उनका जो पास्ट है, उन सभी को रिवाइव किया जा सकता है, दोबारा से लौटाया जा सकता है। He believes that cold hand, वो उम्मीद करता है कि जो हाथ ठंडे पड़ गए हैं, मीन्स जो मर गए हैं, और past poet can inspire future generation to restore India's glory. जो हाथ अब नहीं रहे हैं, ठंडे पड़ गए हैं, जो मर गए हैं, वो जो पोएट है उनके जो कारनामे हैं वो आगे के जनरेशन के पोएट्स को वो इंस्पायर करेंगे और जो कि आगे के जनरेशन को जो पोएट है वो इंडिया के गौरव को लौटाने के लिए काम करेंगे। तो इस तरह से हम लोगों ने Henry Derozio के दोनों poem to India my native land को भी पढ़ा, The Harp Of India को भी पढ़ा और इसका जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर था वो भी किया। Thank you so much for watching this video. अगर आप किसी भी तरह के नोट्स लेना चाहते हैं, ऑनलाइन क्लासेस करना चाहते हैं, दिए गए नंबर पर कॉन्टैक्ट करें, आपको नोट्स और कोर्स मिल जाएगा। Thank you so much.